गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आइए इस वीडियो में हम देखते हैं class nine math exercise 12.1 का पार्ट टू। तो हमने इसमें फोर नंबर क्वेश्चन से शुरुआत करनी है। देखो फोर नंबर क्वेश्चन में हमें क्या कहा हुआ है स्टूडेंट, फोर नंबर क्वेश्चन से हमने जो है वो स्टार्टिंग करनी है। फोर नंबर क्वेश्चन में हमें कहा हुआ है find the area of triangle. देखो मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। Find the area of triangle of two side which are 18 centimetre and 10 centimetre and the perimeter is 42 centimetre. Perimeter हमें गिवन है 42 सेंटीमीटर। आपको ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है, ठीक है ना। तो ट्रायंगल का एरिया आप कैसे फाइंड करेंगे देखिए स्टूडेंट। तो आपको क्या गिवन है, टू साइड्स गिवन है, एक 18 है और एक 10 है। तो आप क्या लिख लोगे, फर्स्ट साइड आपको जो गिवन है उसे हम ए लेट कर लेते हैं 18 सेंटीमीटर, और सेकंड साइड आपको जो गिवन है वो क्या है उसे हम बी लेट कर लेते हैं टेन सेंटीमीटर। और पैरीमीटर आपको कितना गिवन है, पैरीमीटर आपको गिवन है फोर्टी टू सेंटीमीटर, ठीक है ना। ये पैरीमीटर हो गया, ओके। तो आपको क्या फाइंड करना होता है बेटे, देखो पहले तो जो है वो इसमें थर्ड साइड फाइंड करनी है, क्योंकि हमें थर्ड साइड नहीं गिवन है यानी कि सी। तो पैरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus C is equal to forty two. Perimeter ही होता है सभी साइडों का टोटल। तो ए की वैल्यू आपको क्या गिवन है एट्टीन, बी की value ten plus C is equal to forty two. तो टेन प्लस एट्टीन कितना हो गया twenty eight plus C is equal to forty two. तो सी की वैल्यू हो गया forty two minus twenty eight, तो सी की वैल्यू हो गया फोर्टी। अब हमें सी भी पता लग गया। अब आप जो है वो एस फाइंड कर लोगे। एस का फॉर्मूला होता है A plus B plus C by two. A की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू है एट्टीन प्लस टेन, सी की वैल्यू फोर्टीन बाई टू। तो एस इज इक्वल टू क्या आ जाएगा twenty eight forty two by two twenty one. बस अब आप एरिया फाइंड कर दीजिए। एरिया फाइंड करने का फॉर्मूला क्या है, S, S minus A, S minus B, S minus C. तो रूट में एस की value twenty one, twenty one minus eighteen, twenty one minus ten और ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन, ठीक है ना। ये हमारे पास जो है वो रूट की वैल्यू है, ओके। बस अब आपने जो है वो इसको सोल्व कर लेना है। सोल्व कैसे करेंगे, ट्वेंटी वन रूट में twenty one minus eighteen three, twenty one minus ten eleven, twenty one minus fourteen seven. तो आप क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट, इस ये ट्वेंटी वन को लिख सकते हो थ्री इंटू सेवन, और ये थ्री है, और ये इलेवन, और ये सेवन, ठीक है ना। ये हमारे पास वैल्यू आ रही है, तो हम लिख लेंगे एरिया देखो थ्री कितनी बार है यहाँ पर, वन और टू, तो थ्री तो जो है वो दोनों को एक साथ लिख दीजिए। सेवन कितनी टाइम है, वन और टू, सेवन को भी दोनों को एक साथ लिख दीजिए, और इलेवन जो है वो अलग लिख दीजिए, ठीक है ना, क्योंकि जो एक साथ वैल्यू है ना उनको जो है वो एक साथ लिख दीजिए। तो थ्री के तो देखो पेयर बन गया, थ्री तो रूट से बाहर, सेवन के भी पेयर बन गया, सेवन भी रूट से बाहर, इलेवन के नहीं बने क्योंकि इलेवन वन टाइम ही है, तो इलेवन रूट में ही रहेगा। तो एरिया आपका क्या आ जाएगा स्टूडेंट, तो एरिया आ जाएगा twenty one root eleven centimetre square. यही वैसे तो आपका क्वेश्चन का आंसर है, लेकिन आप चाहो तो यहाँ से रूट की वैल्यू भी फाइंड कर सकते हो। तो रूट की वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट टू समथिंग, तो ये फिर आंसर जो है वो कुछ और हो जाएगा। फिर आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन टू ज़ा forty two, twenty one three sixty, sixty seven point two centimetre square, ठीक है स्टूडेंट। तो दोनों ही आंसर ठीक है, ये वाला भी ठीक है, ये वाला भी ठीक है, ठीक है ना। बस आपको कंडीशन ये है कि पीछे जैसे भी दिया होगा आंसर तो आपने उसी फॉर्म में लिख लेना है, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट देखते हैं बेटा five number question. Five number question में हमें क्या कहा हुआ है, तो फाइव नंबर क्वेश्चन में हमें कहा हुआ है स्टूडेंट, दस side of a triangle are in the ratio of twelve ratio seventeen ratio twenty five. Sides जो हमें गिवन है वो रेशो में गिवन है, twelve ratio seventeen ratio twenty five. तो हमें पैरीमीटर भी गिवन है क्वेश्चन में, पैरीमीटर गिवन है फाइव फोर्टी सेंटीमीटर। एरिया हमने फाइंड करना है, तो एरिया कैसे फाइंड करेंगे, एरिया हमने फाइंड करना है। तो देखो सोल्यूशन करते हैं, लेट फर्स्ट साइड को मैं लेट कर लेता हूँ, यानी कि ए को ट्वेल्व एक्स, और सेकंड साइड को मैं लेट कर लेता हूँ it mean B को सेवनटीन एक्स, थर्ड साइड को मैं लेट कर लेता हूँ it mean सी को ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है। ये मैंने लेट कर लिया। तो आप क्या करेंगे स्टूडेंट, ये हमने लेट कर लिया, तो पैरीमीटर हमें कितना गिवन है, पैरीमीटर हमें फाइव फोर्टी गिवन है। तो पैरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus C is equal to five forty. A की वैल्यू है ट्वेल्व एक्स, बी की वैल्यू सेवनटीन एक्स, सी की value twenty five x is equal to five forty. तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन और ये fifty four x is equal to five forty. तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी five forty upon fifty four, तो एक्स की वैल्यू टेन, एक्स की वैल्यू टेन आ गया। अब आप क्या लिख लोगे, ए की वैल्यू हमने क्या लेट करी थी ट्वेल्व एक्स, तो ए की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व इंटू एक्स की वैल्यू यहाँ पुट कर दो जो हमने फाइंड करी है टेन, तो कितनी आ जाएगी ए की वैल्यू वन ट्वेंटी, ठीक है ना। बी की वैल्यू हमने कितनी लेट करी थी सेवनटीन एक्स, तो ये आ जाएगा seventeen into ten one seventy. C की वैल्यू हमने कितनी लेट करी थी ट्वेंटी फाइव एक्स, तो twenty five into ten टू फिफ्टी। तो यानी कि एस अब फाइंड कर लो, A plus B plus C by two, A की value one twenty plus one seventy, two fifty by two, तो ये आ जाएगा five forty by two, two seventy. ये हमारे पास एस की वैल्यू आ गया है, ठीक है ना स्टूडेंट। बस अब आप जो वो एरिया फाइंड कर दीजिए। एरिया फाइंड करने के लिए हमें जो है वो फॉर्मूला बस अप्लाई करना है, बस फिर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। तो एरिया हम फाइंड करेंगे, area is equal to root में S, S minus A, S minus B, S minus C. Area is equal to S की वैल्यू टू सेवेंटी और टू सेवेंटी माइनस ए की value one twenty, two seventy minus B की वैल्यू वन सेवेंटी और एक और रह गया two seventy minus two fifty, ठीक है। तो एरिया आ जाएगा आपका टू सेवेंटी, टू सेवेंटी में वन सेवेंटी लेस करोगे one fifty, two seventy में one seventy, one twenty less करोगे वन फिफ्टी, वन सेवेंटी लेस करोगे हंड्रेड, टू सेवेंटी में से टू फिफ्टी लेस करेंगे तो ये ट्वेंटी। तो एरिया की वैल्यूज आ जाएगी। अब इनको ओपन करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मैं ये जो है वो स्टूडेंट नेक्स्ट पेज पे कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर ये पूरा नहीं हो पाएगा, नेक्स्ट पेज पे कर देता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट पेज हमारे पास आ गया, तो ये हमारे पास था क्या, तो ये हमने लिख लिया। देखो टू सेवेंटी, टू सेवेंटी को हम क्या लिख सकते हैं, three into three into three into five into two, और वन फिफ्टी को हम क्या लिख सकते हैं, two into three into five into five, और हंड्रेड को हम क्या लिख सकते हैं, two into two into five into five, और ऐसे ही ट्वेंटी को हम क्या लिख सकते हैं, two into two into five. ये हमारे पास वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए इसमें जो है वो टू कितनी बार है, टू कितनी बार है, देखो one two three four five six, two जो है वो सिक्स टाइम है, वन टू थ्री फोर फाइव और six, one two three four five और सिक्स, एक एक्स्ट्रा हो गया था। अब थ्री को लिखते हैं, देखो one two three four, four time है, तो one two three four, two भी हो गया, थ्री भी हो गया, फाइव कितने टाइम है, one two three four five six, ये भी सिक्स टाइम है, one two three four five, one two three four five और सिक्स। तो देखो टू के पेयर बन गए रूट से बाहर, इस टू के पेयर बन गए रूट से बाहर, इस टू के पेयर बन गए रूट से बाहर, इस थ्री के पेयर बन गए रूट से बाहर, इस थ्री के पेयर बन गए ये भी रूट से बाहर, इस फाइव के भी पेयर बन गए रूट से बाहर, इस फाइव के भी पेयर बन गए रूट से बाहर, इस फाइव के भी पेयर बन गए रूट से बाहर। तो टू को थ्री टाइम करोगे एट, थ्री को टू टाइम करोगे नाइन, फाइव को थ्री टाइम करोगे तो वन ट्वेंटी फाइव।
ये हो गया seventy two into one twenty five, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। तो अब आप क्या लिख सकते हो student, area is equal to seventy two को फाइव वन ट्वेंटी फाइव से आप मल्टीप्लिकेशन कर दोगे, सेवेंटी टू को वन ट्वेंटी फाइव से करने में आ जाएगा नाइन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड। तो एरिया क्या आ जाएगा नाइन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये सेंटीमीटर में गिवन था तो इसलिए हम इसे सेंटीमीटर स्क्वायर में लिख लेंगे, ठीक है ना स्टूडेंट। ओके, चलो लास्ट क्वेश्चन इसका देखते हैं सिक्स, और ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट हो जाएगी। देखिए स्टूडेंट लास्ट क्वेश्चन हमें क्या गिवन है, the isosceles triangle has perimeter thirty centimetre and each of the equal side are twelve centimetre, find the area of triangle. Isosceles triangle आपको गिवन है, आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है स्टूडेंट, दो साइडें जो है वो आपको पता ही होगा इक्वल होती है, ठीक है ना। तो पैरामीटर इसका जो है वो हमें गिवन है, पैरामीटर हमें क्या गिवन है थर्टी सेंटीमीटर, और इक्वल साइड हमें गिवन है, दो इक्वल साइड होती है ना, इक्वल साइड हमें कितनी गिवन है ट्वेल्व सेंटीमीटर। इक्वल साइड का मतलब आपको क्या गिवन है कि आपको ए की वैल्यू भी ट्वेल्व है और बी की वैल्यू भी आपको कितनी है ट्वेल्व, क्योंकि इक्वल का मतलब होता है दो साइडें उसमें इक्वल होती है आइसोसेलेस में, तो यानी कि आपको दो साइडें इक्वल गिवन है। सी आपको फाइंड करना है, तो क्या करोगे आप, पैरामीटर आपको कितना गिवन है थर्टी सेंटीमीटर, तो A perimeter A plus B plus C is equal to thirty, A की वैल्यू ट्वेल्व, बी की वैल्यू भी ट्वेल्व, सी आपको फाइंड करना है, तो twenty four plus C is equal to thirty, तो सी की वैल्यू आ जाएगी thirty minus twenty four, C is equal to six. C आपको पता लग गया। बस अब इस क्वेश्चन में कुछ नहीं रहा हुआ है, अब आप जो है वो इसको सिंपली कर सकते हैं। क्या आई है आपके पास, ए की वैल्यू ट्वेल्व, बी की वैल्यू ट्वेल्व, सी की वैल्यू सिक्स, तो एस फाइंड करोगे A plus B plus C upon two, twelve plus twelve plus six upon two, तो एस की वैल्यू आ गया थर्टी बाई टू, एस की वैल्यू फिफ्टीन। एरिया फाइंड कर लो, एरिया को फाइंड करने के लिए S, S minus A, S minus B, S minus C. S की वैल्यू क्या है फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस ए की वैल्यू ट्वेल्व, फिफ्टीन माइनस बी की वैल्यू ट्वेल्व, फिफ्टीन माइनस सी की वैल्यू सिक्स, तो यह आ जाएगा रूट में fifteen, fifteen minus twelve three into three into nine. Fifteen को आप क्या लिख सकते हो फाइव इंटू थ्री, और ये थ्री और ये भी थ्री, ये वाला थ्री और ये वाला भी थ्री, और थ्री को भी थ्री, नाइन को भी थ्री इंटू थ्री। थ्री कितने टाइम हो गया one two five, four time, five time हो गया, ठीक है ना। तो आप लिख सकते हो one two three four and five, और ये फाइव। तो इस थ्री के पेयर बन गए रूट से बाहर, इस थ्री के पेयर बन गए भी रूट से बाहर।
और इस इन दोनों के पेयर नहीं बने तो ये दोनों रूट में रहेंगे, तो एरिया आ जाएगा आपका nine root fifteen centimetre square. तो nine root fifteen centimetre square आपका एरिया, ये भी आंसर ओके है। लेकिन अगर आपको रूट की वैल्यू सोल्व करनी है तो रूट की वैल्यू क्या आ जाएगी इसमें थ्री पॉइंट नाइन समथिंग, तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट थ्री एट जा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और eight thirty five, thirty five point one centimetre. तो ये भी आंसर ओके होगा। बस ये रूट की वैल्यू हमने सोल्व कर दिया यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है ना। I hope आपको ये अच्छे से क्लियर हुआ होगा क्वेश्चन। तो आपने जो है वो वीडियो को पॉज करके एक बार पहले क्वेश्चन को देखना है, उसके बाद वीडियो को पॉज करके अच्छे से फिर जो है वो क्वेश्चन को नोट करना है, ठीक है student. Okay, good bye, take care.